Good evening everyone, मैं अंकित सैनी आप सभी का welcome करता हूं आपके अपने YouTube channel Priyal ma'am reasoning पे। हमारा कंटेंट ही हमारी पहचान। कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप अच्छे ही होंगे। रोज जो आप लोग केमिस्ट्री सॉरी अपना जो साइंस का आप लोग रोज एक लाइव टेस्ट आप लोगों के सामने मैं लेके आता हूं, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो तीनों के तीनों सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। तो आज वैसे ही भैया एक नए लाइव टेस्ट के छोटे से टाइम में maximum max to max question आप लोगों को देने की कोशिश करेंगे और जल्दी से आप लोग सभी आके जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, नमस्ते भैया। देखो अपन जो हमेशा की तरह करते हैं, आज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेके आया हूं भाई साहब। इधर स्क्रीन पे आपके सामने क्वेश्चन लगने स्टार्ट हो जाएंगे, आप लोगों को ऑप्शन पढ़ दें। बाईलिंगुअल क्वेश्चन है सारे के सारे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। अच्छे से पढ़ाई करिए और अच्छे से उनके ऑप्शंस को देखिए और फिर अपन लोग सारे के सारे क्वेश्चन कर लेंगे। मैं खुद आप लोगों को सारे के सारे क्वेश्चन है वो सोल्व कराऊंगा और उसके बाद में हर एक क्वेश्चन से जुड़े दो दो तीन तीन फैक्ट और अपन एडवांस में देखेंगे सारे की सारी चीजें, ठीक है। तो I hope आप अपने नोटबुक और पेन साथ में लेके बैठे हो और अच्छे से अभी क्या करते हैं भैया, स्टार्ट करते हैं अपने आज का जो सेशन है, आज का सेशन उसकी धमाकेदार शुरुआत अपन लोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आप लोगों की स्क्रीन पे भैया देखो, क्वेश्चन नंबर 1 आप लोगों की स्क्रीन पे लग चुका है, उसको जल्दी से देखिए और मुझे उसका आंसर कर दीजिए। देखो क्वेश्चन सबसे पहले अगर आप पढ़ने जाते हो पहला, तो उसमें है fertilizers having the high nitrogen content is, उच्च नाइट्रोजन सामग्री वाले कौन सा उर्वरक है भैया। उच्च नाइट्रोजन भैया, नाइट्रोजन की परसेंटेज जो है वो किसमें ज्यादा है, ये आप लोगों को बेसिकली सीधी सी बात बतानी है। तो मुझे बता दो, यूरिया में है या अमोनियम सल्फेट में है या फिर अमोनियम नाइट्रेट में है या फिर कैल्शियम साइट्रेट में है। जल्दी से सभी के सभी आंसर कर दीजिए। सभी को पता होना चाहिए कि भैया जितने भी फर्टिलाइजर दे रखे हैं इनमें नाइट्रोजन तो होती है, क्यों? क्योंकि पेड़ों को बहुत ज्यादा जरूरत होती है उस चीज की, नाइट्रोजन की, ठीक है। इसीलिए सारे के सारे फर्टिलाइजर जो हैं आप लोग मार्केट से लाके, जो आप लोग तो क्या, जो भी किसान है वो क्या अपने खेतों में छिड़कते हैं, ठीक है, खेतों में खाद देते हैं फर्टिलाइजर, तो उसमें किस किस में कितनी कितनी परसेंटेज नाइट्रोजन रहती है। ऑप्शन नंबर ए देखो, सभी के सभी आंसर कर दो जल्दी से और सभी के सभी मुझे बढ़िया सा आंसर इसका बता दो। अगर बात करते हैं अपन यूरिया की, यूरिया में कितने परसेंट नाइट्रोजन होती है, बात कर लेता हूं सबसे पहले यूरिया की। अच्छा, यूरिया का फॉर्मूला क्या रहता है जल्दी से बता दीजिए। यूरिया का फॉर्मूला क्या रहता है? CH4N2O। क्या होता है भैया? इसको लिखते हैं CH4N2O से लिखते हैं अपन लोग यूरिया को। किससे लिखेंगे? CH4 और N2O से अपन लोग इसे लिखते हैं। अब मुझे बता दीजिए इसमें परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन कितना है, नाइट्रोजन कितना परसेंट है, जल्दी से बता दीजिए। अरे यूरिया का तो सभी को पता ही है कितने, 46% नाइट्रोजन होता है इसमें। नाइट्रोजन कितना होता है? 46% होता है भैया, यही आपसे पूछा है। अगर मैं एक और की बात कर लेता हूं तो आप लोग देखो, आप लोगों के सामने कौन सा एक ऑप्शन है, आप लोगों के सामने भैया कौन सा एक ऑप्शन है जल्दी से बता दीजिए। आपके सामने ऑप्शन है अमोनियम, क्या था? Ammonium nitrate. तो जल्दी से बता दीजिए अमोनियम नाइट्रेट, अमोनियम नाइट्रेट की बात कर लेते हैं जल्दी से। अच्छा, अमोनियम नाइट्रेट का मुझे फॉर्मूला बता दीजिए, क्या होता है अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला? NH4NO3। क्या लिखोगे? NH4NO3 होता है भैया। अच्छा, अमोनियम नाइट्रोजन में परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन, नाइट्रोजन कितने परसेंट होती है जल्दी से बता दीजिए। जो नाइट्रोजन होती है वो कितने परसेंट होगी? यूरिया में तो 46% होती है और इसमें 33.5%, 33.5% होती है भैया। क्या बताओगे? जो यूरिया है उसमें 46% होती है और इसमें तो 33.5% ही होती है। तो क्या बताओगे मैक्सिमम किसमें? यूरिया में हो जाएगी 46%। समझ में आ गई? नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं भैया, आगे वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। आप लोगों की स्क्रीन पे नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, सभी क्वेश्चंस को नोट करना है अच्छे से। क्या करना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, जो भी करना है कर लेना, लेकिन नोटबुक में होने चाहिए सारे के सारे क्वेश्चन, तभी जाके जब लास्ट में रिवीजन करोगे ना, फायदे वाली चीज तभी होगी, ऐसे नहीं होगी बैठ के देखने से और कमेंट बॉक्स में कमेंट करने से नहीं होगी, ठीक है। बाकी कमेंट तो करना ही, उससे भी आप लोगों को क्या कि भैया आपका रिवीजन ही हो रहा है, वो वाली चीज लिखा करो। ऐसे टाइपिंग कर देते हो ना तो टाइप करना पेन में लिखने के बराबर ही है, तो आंसर भी करा करो और अपनी नोटबुक में भी लिखा करो। अगले वाला क्वेश्चन भैया, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, आप लोगों से पूछा है what is the untrue for bleaching powder. Bleaching powder के लिए असत्य क्या है? ब्लीचिंग पाउडर के लिए असत्य या फिर अनट्रू कौन सा भैया? ब्लीचिंग पाउडर की मैं बात कर रहा हूं, तो सबसे पहले ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला मुझे बता दीजिए। ब्लीचिंग पाउडर की बात कर लेते हैं भैया, ब्लीचिंग पाउडर। तो मुझे जल्दी से एक बात बताइए आप लोग, ब्लीचिंग पाउडर जो होता है, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूं भैया ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला, फिर जो अनट्रू या फिर ट्रू स्टेटमेंट वो तो सारे के सारे अपन देख लेंगे। ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है? CaOCl2 से लिखते हैं इसको, किससे लिखते हैं? CaOCl2 से लिखते हैं भैया ब्लीचिंग पाउडर को। समझ में आ गई बात? ये तो हो गया ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला। इसको कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी बोलते हैं। क्या बोलोगे? Calcium hypochlorite, calcium hypochlorite, ठीक है, ये रहा जी कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। फिर अगर अपन लोग बात कर लेते हैं ब्लीचिंग पाउडर CaOCl2 हो गया और इसको बोलते क्या है? कैल्शियम हाइपोक्लोराइड बोल देते हैं भैया। फिर आगे इसके बारे में बात कर लेते हैं और क्या क्या होता है, तो आप लोग बोलोगे ये हल्के पीले रंग का पाउडर होता है। ये क्या होता है? बिल्कुल सही बात है भैया, क्या होता है? हल्के पीले रंग का पाउडर होता है, पीले रंग का क्या होता है? पाउडर होता है, ठीक है, ये वाली बात भी आप लोग सही बोल रहे हो। फिर अगर एक और की बात करें तो यह ऑक्सीडेंट, बिल्कुल जी ऑक्सीडेंट भी होता है, तो आप लोग क्या बोलोगे भैया? ऑक्सीडेंट भी होता है ये। फिर एक और ऑप्शन की बात कर लेते हैं जिसमें बोला गया कि डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन करके क्लोरीन मुक्त करता है। बिल्कुल, इसकी अगर आप लोग रिएक्शन कराओगे किसके? डाइल्यूट एसिड के साथ में, तो क्या करेगा भैया? एक गैस क्लोरीन मुक्त कर देता है। लेकिन जो पहला ऑप्शन है, ये सारे के सारे इसके बारे में सही हैं चीजें, आप लोग देख लेना। एक जो इंपॉर्टेंट पूछा था इसका फॉर्मूला CaOCl2। फिर आपसे पूछा गया पहले वाला जो ऑप्शन है कि यह पानी की तुलना में अधिक घुलनशील है, बिल्कुल जी ये गलत है, पानी की तुलना में अधिक घुलनशील नहीं है, तो जो पहले वाला ऑप्शन है वो आपका गलत हो जाएगा, बाकी के बाकी सारे सही हो जाएंगे। और आपसे अनट्रू ही पूछा था कौन से वाला गलत है, पहले वाला गलत हो जाएगा कि भैया ये क्या पानी की तुलना में अधिक घुलनशील नहीं होता है, ठीक है, बाकी सारे सही हैं। CaOCl2 बोलते हैं, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड बोलते हैं, हल्के पीले रंग का पाउडर ऑक्सीडेंट होता है और डाइल्यूट एसिड के साथ में रिएक्शन करके क्लोरीन गैस मुक्त होती है। समझ में आ गई बात। अगले वाले क्वेश्चन पे चलते हैं भैया, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे जल्दी से देखिए और जल्दी से उसका मुझे आंसर कर दीजिए आप लोग। देखिए भैया जल्दी से देखिए, आप लोगों की स्क्रीन पे क्वेश्चन लग चुका है, मैं इसे हटाता हूं। इतने आप लोगों को क्या करना है, उस क्वेश्चन को पढ़ लेना है, उसके ऑप्शंस को अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। फिर अपन लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। देखो अगले वाला क्वेश्चन भैया, अगले वाला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है कि आपसे पूछा गया है खोपड़ी में पाई जाने वाली कपाल की हड्डियों की संख्या कितनी होती है। भैया जो अपनी खोपड़ी है ये वाली, तो जो कपाल की हड्डियां हैं वो कितनी है? तो आपसे पूछा है भैया खोपड़ी में जो कपाल की हड्डियां हैं वो कितनी हैं, ठीक है, कपाल की हड्डियां कितनी पाई जाती हैं भैया जल्दी से बता दीजिए कितनी हड्डियां पाई जाती हैं। ऑप्शन आपको दे रखा है 8 पाई जाती हैं, 30 पाई जाती हैं, 32 या फिर 34 34, कितनी पाई जाती हैं जल्दी से मुझे बता दीजिएगा भैया। खोपड़ी में पाई जाने वाली कपाल की हड्डियों की संख्या है। क्या बता रहे होंगे आप इस टाइम कि भैया कपाल की जो हड्डियां होती हैं वो कितनी होती हैं? टोटल 8 होती हैं सर। कितनी होती हैं टोटल भैया? 8 होती हैं। फिर अगर अपन लोग आगे बात कर लेते हैं, मैं आपसे और पूछ लेता हूं, अच्छा मुझे बता दो total number of bone in hand, भाई हाथ में टोटल नंबर ऑफ बोन कितनी होती है जल्दी से बता दीजिए। और टोटल नंबर ऑफ बोन अगर आपसे आपके फुट में पूछूं, पैर में पूछूं, तो टोटल हड्डियां बताइए भैया। टोटल हड्डियां आपको बतानी है किसमें, पहले तो हाथ में बता दीजिए और फिर पैर में बता दीजिए, फिर पैर में बता दीजिए। जल्दी से सारे के सारे आंसर कर दो इसका, पहले भी बता चुका हूं ये वाले तो हाथ और पैर के बारे में, तो अगर पुराने वाले लाइव टेस्ट सारे के सारे देखते हैं तो इसका आंसर कर देंगे फटाक से। और कमेंट बॉक्स चेक करूंगा भैया, जल्दी से सारे के सारे बता दो कितनी कितनी होती है, हाथ में टोटल कितनी, पैर में टोटल कितनी। क्या बताओगे कि भैया हाथ में तो होती है 27, कितनी होती है टोटल 27, और पैर में कितनी होती है 26 होती है। ये लीजिए, ये दो ऑप्शन आपके सामने आपकी स्क्रीन पे। हो गया कि नहीं हुआ? अरे हो गया कि नहीं हुआ? क्या होता है खोपड़ी में कपाल, जो आपके कपाल में हड्डियां वो तो 8 होती हैं टोटल, हाथ में 27, पैर में 26। आ गया। आगे की तरफ चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे। आप लोगों की स्क्रीन पे भैया अगले वाला क्वेश्चन लग चुका है। देखो बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको जल्दी से करो, जितना जल्दी हो सके ना इसको जल्दी से इस क्वेश्चन का मुझे आंसर दे दो फटाक से, फिर अपन लोग आगे की बात करते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर कर दो भैया, और बड़ा ही तगड़ा क्वेश्चन है। देखो आपसे पूछा है कि length of alimentary canal of man is approximately, मानव शरीर में आहार नाल जो होता है, आहार नली की लंबाई लगभग कितनी होती है। भैया एलिमेंट्री कैनाल के बारे में पूछा है, आहार नाल या आहार नली के बारे में पूछा है आपसे। आहार नली इसकी आपसे पूछा है लंबाई, आहार नली की क्या पूछी है, आहार नली की भैया लंबाई पूछी है। तो जल्दी से मुझे बता दीजिए इसकी लंबाई कितनी होती है, कितनी होती है अभी चेक कर लेते हैं भैया। ऑप्शन में 16 फीट, 18 फीट, 22 फीट या फिर 30 फीट, कितनी होती है भाई साहब जल्दी से बता दीजिए। और ये जो आपकी आहार नाल होती है ये क्या होती है भैया, एक लंबी नली होती है। क्या होती है, लंबी नली होती है, जो कहां से भैया, मुख से स्टार्ट होती है आपके, और सारा का सारा इसमें क्या होता है, इसमें भोजन इसी के द्वारा शरीर में अंदर जाता है भैया भोजन, और क्या होता है इसी में पचने वगैरह का काम होता है। आहार नली जो होती है, आहार नाल जिसको बोलते हैं अपन लोग। अब जल्दी से बता दीजिए इसकी लंबाई कितनी होती है। क्या बताओगे कि सर हमने तो इसकी लंबाई कितनी देखी थी, हमने तो देखी थी 30 फीट होती है, या फिर अप्रोक्सीमेटली अगर मीटर में पूछ लेना, ऐसे तो लिख देना 30 फीट, ठीक है। अगर आप लोगों से पूछ ले, मीटर में पूछ ले, तो क्या बताओगे, आप बताओगे कि सर कितने किसके अप्रोक्स होती है, तो आप लोग बताओगे भैया कितने 9 मीटर के अप्रोक्स होती है, या तो 30 फीट या फिर 9 मीटर भी आपको ऑप्शन में मिल सकता है। तो देखो कितनी बड़ी होती है, 9 मीटर कितना होता है, समझ में आ गया ना। देखो 9 मीटर कितना बड़ा होता है, 30 फीट कितना बड़ा होता है, तो 30 फीट की आहार नली होती है अपने अंदर, समझ गए ना। क्या बताओगे, 30 फीट या फिर 9 मीटर, सर उसको चेंज करके 9 मीटर भी दे सकता है, कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। अभी आगे की तरफ चलते हैं भैया, नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। अगले वाले क्वेश्चन भाई साहब आप लोगों की स्क्रीन पे जल्दी से आ जाइए, जल्दी से देखिए और फिर आगे की तरफ चलते हैं अपन लोग। तो आहार नली कितनी, 30 फीट या फिर कितनी भैया, 9 मीटर की होती है सर, बता दोगे ना? अरे बताओगे कि नहीं बताओगे? अभी आगे वाले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। आप लोगों की स्क्रीन पे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, और सभी को भैया एनर्जेटिक रहिए, पेपर कभी भी हो सकता है, बस फुल तैयारी रखिए। फुल तैयारी करवाए रहे हैं यहाँ पे आप लोगों को, क्या रिवीजन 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 करवाया जा रहा है, तो भैया जल्दी जल्दी कर लीजिए। इससे क्या है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों चीजों की उठ उठ के कंसेप्ट बार बार आप लोग रिवाइज करते हो, ठीक है। अभी देखो आगे वाली पे चलते हैं, तो आपसे पूछा गया है next question, the bone tibia is found. भैया टीबिया जो हड्डी है वो कहां पाई जाती है, जल्दी से बता दीजिए। अरे जल्दी से बता दीजिए, आप लोगों की स्क्रीन पे नेक्स्ट वाला क्वेश्चन लगा है भैया, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए। आप लोगों की स्क्रीन पे जो अगले वाला क्वेश्चन लगा है वो जल्दी से मुझे बता दीजिए, फिर आगे की तरफ अपन लोग बढ़ते हैं, आगे की तरफ अपन लोग बढ़ते हैं।
साहब इसका सोल्यूशन जल्दी से सारे के सारे कमेंट कर दीजिए भैया इसका आंसर, सारे के सारे इसका आंसर कमेंट कर दीजिए जल्दी से, सारे के सारे इसका आंसर कमेंट कर दीजिए भाई साहब। फिर अपन लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। देखो पहले क्वेश्चन को पढ़ो, पहले क्वेश्चन को पढ़िए सर, फिर उसके बाद में नेक्स्ट उसके आगे चलते हैं अपन, फिर उसके बाद में अपन आगे चलते हैं। अरे टीबिया हड्डी कहां पाई जाती है जल्दी से बता दीजिए। और आपकी स्क्रीन पे जो क्वेश्चन, जो ऑप्शन है, खोपड़ी में, टांग में, या फिर आर्म में, या फिर माउथ में, कहां पाई जाती है भैया? आपके यहां पाई जाएगी, माउथ में पाई जाती है, या फिर आपके कहां पे आर्म में पाई जाती है, या फिर पैर में पाई जाती है। अरे टीबिया कहां पाई जाती है क्या बताओगे सर? लेग में पाई जाती है, आपके पैर में पाई जाती है। ठीक है, एकदम से इजी क्वेश्चन था। अभी आगे चलते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आप लोगों की स्क्रीन पे भैया अगले वाला क्वेश्चन लगने वाला है, देखो जल्दी से पढ़ लीजिए और इसका आंसर जो है वो मुझे कर दीजिएगा जल्दी से इसको पढ़ के। देखो अगले वाला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? Smallest bone of human body is. भैया पूरे के पूरे आपका जो ह्यूमन बॉडी है उसमें सबसे छोटी हड्डी और सबसे बड़ी हड्डी दोनों बता दो मुझे, सबसे छोटी और सबसे बड़ी हड्डी दोनों के दोनों बता दो जल्दी से। और ये वाला क्वेश्चन तो आपने बचपन में ही सीख लिया होगा, लेकिन भाई आया है, रिपीट हुआ हुआ है तो क्या करें भाई। आपसे पूछा है भाई सबसे छोटी हड्डी मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, ठीक है, और उसके साथ में आपको बताना है सबसे बड़ी हड्डी। जल्दी से बता दीजिए सबसे बड़ी हड्डी। अब देखते हैं कितने लोग इसको बता पाते हैं सबसे छोटी। तो देखो सबसे छोटी आपको दिया गया है कि नाखून, नेल्स, या फिर फिबुला, या फिर बोन ऑफ नोज, नाक की हड्डी, या फिर स्टेपिज। कौन सी होती है? अरे स्मॉलेस्ट बोन तो स्टेपिज ही होती है, कहां पे? कान में पाई जाती है, बीच में सी, ठीक है। क्या बोलोगे सर? स्टेपिज होती है। क्या होती है? स्टेपिज। ये तो सबसे छोटी हड्डी होगी। अच्छा सबसे बड़ी हड्डी की बात करूं तो सबसे बड़ी हड्डी बता दीजिए मुझे जल्दी से, क्या बताओगे? फीमर होती है सर। सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होगी? तो आप लोग बताओगे भैया सबसे बड़ी फीमर होती है। अच्छा फीमर की मुझे एवरेज लेंथ बता दीजिए, इसकी एवरेज लेंथ आपसे पूछूं तो ये बता दीजिए मुझे इसकी औसत लंबाई कितनी होती है, एवरेज लेंथ कितनी लेंथ की होती है फीमर, तो बता दीजिए क्या बताओगे सर? 50.50 सेंटीमीटर की होती है। कितनी होती है? 50.50 सेंटीमीटर की होती है। ये कौन सी वाली भैया, कौन सी? फीमर की बात कर रहे हैं अपन लोग, समझ में आ गई बात। अच्छा अगर मैं इसकी स्टेपिज की बात करूं तो ये कितनी होती है? 3 × 2.5 मिलीमीटर। स्टेपिज की बात करूं तो 3 × 2.5 मिलीमीटर की होती है ये वाली इसकी एवरेज लेंथ होगी इसकी स्टेपिज की। बहुत छोटी होती है स्टेपिज, फीमर बहुत बड़ी होती है, 50.50 सेंटीमीटर के अप्रोक्स होती है लगभग एवरेज लेंथ होती है इसकी। समझ में आ गई बात। अभी नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे चलते हैं भाई साहब, आगे वाले क्वेश्चन पे चलते हैं।
ऐसे ही अपने नोट्स बनाते रहिए और बढ़िया से आप लोग करते रहिए क्वेश्चंस को। समझ में आ गई? जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितना ज्यादा रिवीजन करोगे, आप ही लोगों का फायदा। जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं एक बार सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को लाइक एंड शेयर तो आप लोगों को करना ही करना है, ठीक है। आगे चलते हैं जी, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि digestion started in man from, भाई मनुष्य में पाचन प्रक्रिया कहां से शुरू हो जाती है। अभी बात कर रहे थे ना पाचन की कि भाई इतना भोजन पचता है, ये वो आहार नाल कितना लंबा होता है। अभी बात कर रही थी ना कि सर 30 फीट का होता है, 9 मीटर। आप बोलोगे 9 मीटर रहता कहां पे है शरीर में? ऐसे ऐसे भाई घुमा घुमा के ऐसे पड़ा रहता है आहार नाल, समझ गए ना, कितने 9 मीटर का या फिर 30 फीट का। अभी बात कर लेते हैं नई चीज की जो आपकी स्क्रीन पे लगी है कि भैया digestion started in man from, भैया मनुष्य में जो पाचन की प्रक्रिया है वो कहां स्टार्ट हो जाती है। अगर आपसे बोलूं कि भाई पाचन की जो प्रक्रिया है वो कहां से शुरू होती है, तो ये मुझे बता दीजिए स्टार्ट कहां पे होती है, ठीक है। स्टार्ट फ्रॉम कहां से स्टार्ट हो जाती है, तो आपसे ऑप्शन में दे रखा है कि मलाशय में स्टार्ट हो जाती है, रेक्टम में, या फिर स्टमक पेट में, या फिर माउथ, या फिर इंटेस्टाइन आंत। तो आप लोग सभी के सभी क्या आंसर कर रहे हो कि सर माउथ से स्टार्ट हो जाता है, मुंह से। जैसे ही खाना चबाना स्टार्ट करते हैं ना, मैंने कुछ खाया चबाया, तो जैसे ही चबाना स्टार्ट किया ना तो सर माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। जो अपना मुंह होता है ना, तो अपने मुंह से ही स्टार्ट हो जाता है। क्या करना भाई, खाने की जो पाचन की प्रक्रिया ना वो अपने माउथ से ही, अपने मुंह से ही स्टार्ट हो जाती है। समझ में आ गई आप लोगों के बात, कहां से स्टार्ट होता है? मुंह से ही स्टार्ट हो जाती है पाचन की प्रक्रिया। समझ में आ गई भैया बात? तो आगे की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अभी देखो आगे वाला क्वेश्चन भाई साहब आप लोगों की स्क्रीन पे लग चुका है और उसका आंसर मुझे दे दीजिए। देखो आपकी स्क्रीन पे बहुत ही शानदार क्वेश्चन, इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है आप लोगों के, तो ये मुझे जल्दी से बता दीजिए। बहुत कंफ्यूजन होता है इस वाले क्वेश्चन को लेके, तो मुझे जल्दी से ये वाला क्वेश्चन तो बता ही दो आप लोग। देखो जो अभी जो क्वेश्चन लगा है आप लोगों की स्क्रीन पे भैया, वो जल्दी से आप लोग देखिए और उसका मुझे रिप्लाई करिए। देखो आपसे पूछा है bones join with muscles with the help of, भैया डैश की मदद से हड्डियां मांसपेशियों से जुड़ती हैं। जो अपनी हड्डियां होती हैं, बोन्स होती हैं और मांसपेशी हैं भैया, जो मसल्स है मांसपेशी है ना, तो मांसपेशी और हड्डियां किसके थ्रू आपस में जुड़ती हैं? भाई आपको जोड़ना है कि हड्डियों को, हड्डियां किससे जुड़ रही हैं? मांसपेशियों से, ठीक है। हड्डियां मांसपेशियों से जुड़ रही हैं तो वो किसके थ्रू जुड़ती हैं, किससे जुड़ती हैं? अरे जुड़ेंगी ना तो जुड़ती हैं भैया, किसके सहारे जुड़ती हैं ये आपसे पूछा है, कौन जोड़ता है उनको? तो क्या बताओगे? ऑप्शन में है लिगामेंट या फिर टेंडन या फिर उपास्थि या फिर छोटी मांसपेशियां, स्मॉल मसल्स। जल्दी से बता दीजिए क्या बताओगे इसका आंसर आप लोग, क्या बताओगे कि सर हड्डियां और मांसपेशियां तो आपने याद कर रखा है सर टेंडन से जुड़ती हैं। कौन जोड़ता है इनको? टेंडन, ठीक है। अच्छा अगर मैं बात करूं, ये तो टेंडन जोड़ देता है, चलो हड्डियां और मांसपेशियां।
अगर मैं आपसे पूछूं कि बोन, हड्डियां और हड्डियां आपस में जुड़ी जुड़ी रहती हैं, उनको कौन जोड़ता है? हड्डियों को ही हड्डियों से कौन जोड़ता है भैया? हड्डियों प्लस हड्डियां प्लस हड्डियां, ठीक है, इनको बता दो आप लोग, इनको आप लोग बता दीजिए, हड्डियां और हड्डियां, इनको तो हड्डियां और मांसपेशियों को तो टेंडन, और हड्डियां और हड्डियां इनको आपस में दोनों हड्डियों को उनको कौन जोड़ता है? क्या बताओगे कि सर लिगामेंट जोड़ता है उनको। कौन? लिगामेंट। लिगामेंट उनको जोड़ता है हड्डियों को हड्डियों से, और हड्डियों को मांसपेशियों से कौन? टेंडन जोड़ता है साहब। कौन जोड़ता है? टेंडन जोड़ता है। समझ में आ गई ना दोनों की दोनों ये चीजें पूछी है भैया, ये भी पूछ सकता है कभी, ठीक है, एक पूछ ली तो दूसरा भी पूछा जा सकता है कभी भी। हड्डियों को मांसपेशियां जो किसकी मदद से जुड़ती हैं? हड्डियां और मांसपेशियां टेंडन की मदद से, और हड्डियां और हड्डियां आपस में दोनों हड्डियां लिगामेंट की मदद से। समझ में आ गई? I hope बढ़िया से आ गई होगी। स्क्रीनशॉट भी ले लो और लिख भी लो भैया, बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन है और बहुत बार पूछे गए हैं, इसीलिए आप लोगों को ये सारे के सारे करवाए जा रहे हैं, ठीक है। अभी चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे, हटा देता हूं इसे। आगे वाला क्वेश्चन भैया बायो के आ रहे हैं तो धड़ाधड़ देखो, जल्दी जल्दी इसकी प्रैक्टिस करो और जल्दी से, बायो कम पढ़ते हो इसीलिए ज्यादा बायो के डाले आज, ठीक है। देखो अभी नेक्स्ट वाला क्वेश्चन भैया आप लोगों की स्क्रीन पे अगले वाला क्वेश्चन लग चुका है भैया, तैयार है आपकी स्क्रीन पे। देखो आपसे पूछा है which of the following gland is a source of the enzyme ptyalin. निम्न में से कौन सी ग्रंथि एंजाइम टाइलिन का स्रोत है? भैया ऐसी कौन सी ग्रंथि है जो एक एंजाइम होता है टाइलिन, जल्दी से बता दीजिए, जिसको बोलते हैं टाइलिन, ठीक है, टाइलिन नाम का एक एंजाइम होता है। तो भैया ये वाला एंजाइम जो है, ये वाला जो एंजाइम है वो कौन सी उसमें पाया जाता है? आपसे पूछा गया है कि कौन सी वाली ग्रंथि में पाया जाता है, कौन सी वाली ग्रंथि है इसका टाइलिन का स्रोत कौन सी वाली ग्रंथि है? ऑप्शन में देखो अग्नाशय पेंक्रियाज, या फिर थायराइड ग्लैंड थायराइड ग्रंथि, या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड पिट्यूटरी ग्रंथि जिसको पीयूष ग्रंथि बोलते हैं, या फिर जो आपकी स्लाइवरी ग्लैंड होती है लार ग्रंथि होती है वो। जल्दी से इसका आंसर कर दीजिए। जो अच्छे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने बढ़िया से तैयारी कर रखी है वो तो 2 मिनट में आंसर दे देंगे भैया, 2 मिनट में क्या सेकंड में ही, और जिन्होंने नहीं कर रखी है वो तुक्के मारते रहेंगे। लेकिन कोई बात नहीं, तुक्के मारने वालों का भी सोल्यूशन है, अभी अपन बता देंगे आप लोगों को, ठीक है। तो जो टाइलिन एंजाइम है वो जल्दी से मुझे बता दीजिए कहां पे पाया जाता है। क्या बताओगे भैया? लार ग्रंथि होती है ना, वो इसका स्रोत है टाइलिन ग्रंथि। कौन सी सर? लार ग्रंथियां, ठीक है, लार ग्रंथियां। अच्छा, लार ग्रंथियां जो होती हैं वो क्या करती हैं, वो टाइलिन नाम के एंजाइम को छोड़ती हैं। अब मुझे एक बात बता दीजिए, जैसे अपन लोग टाइलिन की बात कर लेते हैं तो इसको एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, क्या नाम से जाना जाता है वो भी मुझे बता दीजिए जल्दी से। क्या बताओगे भैया? इसको स्लाइवा के नाम से भी, क्या बोलते हैं? स्लाइवा बोलते हैं, स्लाइवा बोलते हैं, और वो या फिर इसको टाइलिन एंजाइम भी बोलते हैं। और ये क्या करता है भैया, 30% ऑफ स्टार्च मुंह में ही डाइजेस्ट हो जाता है। आपका जो मुंह स्टार्च का, जैसे खाने में तो भोजन में सारी चीजें होती है, तो स्टार्च जो होता है ना उसका 30% डाइजेशन तो आपके मुंह में ही हो जाता है वहीं पे। तो आप लोग क्या लिखोगे, आप लोग लिख देना 30% of digestion of starch, डाइजेशन ऑफ स्टार्च, ठीक है, in mouth, complete in mouth, ठीक है भैया, मुंह में ही कंप्लीट हो जाए। 30% जो डाइजेशन होता है स्टार्च का, 30% स्टार्च का डाइजेशन तो मुंह में ही आपका जो माउथ है वही कंप्लीट हो जाता है। समझ में आ गई बात। अभी नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपने क्या सीखा भैया? टाइलिन नामक एंजाइम है, लार ग्रंथि उसका एक स्रोत है, लार ग्रंथि उसको स्रावित करती है, उसको क्या स्लाइवा भी बोलते हैं भाई साहब, ठीक है। अभी आगे की तरफ चलते हैं। हाँ, स्लाइवा को ही बोलते हैं भैया टाइलिन एंजाइम। 30% स्टार्च मुंह में ही क्या हो जाता है? डाइजेस्ट हो जाता है, पच जाता है। आपके माउथ में ही 30% ऑफ स्टार्च क्या हो जाता है भैया? डाइजेस्ट हो जाता है, पच जाता है, ठीक है। तो क्या सीखा? टाइलिन और एंजाइम वगैरह, ये सारी समझ में आ गई। नेक्स्ट वाले पे चलते हैं, आगे वाले पे चलते हैं भैया, नेक्स्ट वाले पे चलो जल्दी से बता दीजिए आगे वाले क्वेश्चन का आंसर। देखो इसे हटाता हूं मैं और फिर नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन लोग। देखो भैया कितना बढ़िया क्वेश्चन लगा है आप लोगों की स्क्रीन पे, जल्दी से मुझे बता दीजिए इसका आंसर, फिर अपन लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे, नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे। देखो जल्दी से इसका आंसर कर दो। आपसे बोला गया है कि ozone hole is caused by chemicals like, भाई ओजोन छिद्र जो है वो किन रसायनों के कारण होता है? जैसे ओजोन परत, तो सबसे पहले मैं ओजोन परत की बात कर लेता हूं। ओजोन परत, ओजोन परत में ही तो ओजोन छेद हो रहे हैं भैया। ओजोन परत कौन से वाले मंडल में पाई जाती है, क्या बताओगे? सबसे पहले तो बताओगे समताप मंडल में, समताप मंडल में पाई जाती है, ठीक है। ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है। कहां से कहां तक पाई जाती है ये भी बता दो, 15 से 35 किलोमीटर तक, 15 से 35 किलोमीटर वाली डिस्टेंस जो होती है वहां पे पाया जाता है समताप मंडल। समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है, ठीक है। ओजोन परत एक्चुअली ओजोन होता क्या है, ओजोन होता क्या है? ओजोन एक्चुअली O3 को बोलते हैं, इसमें सिर्फ O के मॉलिक्यूल्स होते हैं। ये एक टाइप की जहरीली गैस है। क्या है भैया? ये एक टाइप की जहरीली गैस है। ये लीजिए जी, एक टाइप की जहरीली गैस हो गई, और ये क्या है? Ozone O3। समझ में आ गई। लेकिन आपसे पूछा है ओजोन करती क्या है, ये भी पता है। ओजोन परत क्या करती है? यूवी रे, जो अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं कहां से? सूरज से। जो सन है वहां पे विकिरणों के साथ में अल्ट्रावायलेट रेज, पैराबैंगनी किरणें आती हैं, वो क्या करती हैं? अगर सीधी आ जाती हैं पैराबैंगनी किरणें तो अपने स्किन कैंसर, आंखों का कैंसर आदि बीमारियां हो जाती हैं, उनको ओजोन परत रोकती है, अपन को प्रोटेक्ट करके रखती है। तो क्या रोकती है भैया, जल्दी से बता दो, क्या रोकती है? यूवी रेज को, ठीक है, यूवी रेडिएशन को भैया, यूवी रेज को, जो पैराबैंगनी किरणें होती हैं उनको रोकती है। अब ये पूछ रहा है आपसे, जो क्वेश्चन मैं पूछ रहा है ना, ये इतनी सारी चीजें ओजोन के बारे में पता रहनी चाहिए, कहीं से भी क्वेश्चन आ जाता है आजकल, ठीक है, और यही वाली इंपॉर्टेंट चीजें हैं भाई साहब। अब जो क्वेश्चन पूछा है वो पूछा है किन रसायनों के कारण ओजोन परत जो है वो डिस्ट्रॉय हो रही है, उसमें छेद हो रहे हैं, किनके कारण? CFC chlorofluorocarbon की वजह से, जो कहां से निकलती है? आप लोगों के घरों में जो फ्रिज लगे पड़े हैं, फ्रिज वाली गैस फ्रिजों से निकलती है, या फिर एसी जो चल रहे होते हैं एसी से निकलती है। फ्रिज और एसी से निकलती है कौन सी वाली गैस भैया? CFC chlorofluorocarbon, जिनको बोलते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ये लीजिए जी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ये जो गैस होती है ये क्या करती है, ओजोन, ये कारण यहां पे लिख देता हूं, कारण ओजोन अवक्षेप या ओजोन परत या फिर ओजोन परत में जो छेद हो रहा है तो उसका कारण क्या है, CFC है। ऑप्शन देख लेना उसमें क्या है, देखो कौन सा है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो सी ऑप्शन है वो हो जाएगा। अच्छा इसके अलावा और बता दो, कार्बन टेट्राक्लोराइड की वजह से भी होता है। देखो इसको एक बारी मैं हटाता हूं या फिर इधर लिख देता हूं। देखो जो ओजोन परत अवक्षेप है, यहां पे लिख देता हूं ओजोन छेद, ठीक है, इसका कारण मैं बता देता हूं। एक तो CFC हो गई, CFC chlorofluorocarbon, CFC के अलावा एक और कौन सी बताता हूं, कार्बन टेट्राक्लोराइड की वजह से भी होता है। एक होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है। अगर ये वाले ऑप्शन आ जाए ना तो भी आप लोगों को टिक लगा देना, CFC, carbon tetrachloride या फिर क्या मेथिल क्लोरोफार्म, उसकी वजह से भी होता है। तो ये वाली इतनी सारी चीजें ओजोन परत के बारे में याद रखना है। क्वेश्चन पूछा गया ओजोन छेद के बारे में, लेकिन अपन सारी चीजें देख लेते हैं। ओजोन समताप मंडल में पाई जाती है 25 से 35 किलोमीटर। ओजोन को O3 से लिखते हैं। भैया क्या करती है, यूवी रे से जो यूवी रेडिएशन आते हैं, अल्ट्रावायलेट जो रेडिएशन या फिर पैराबैंगनी किरणें, उनसे अपनी रक्षा करती है, अपना प्रोटेक्शन, अपन को प्रोटेक्ट करती है। किसके कारण से ओजोन परत में छेद हो रहे हैं भैया, होल बन रहे हैं, ओजोन में होल बन रहे हैं भैया, CFC, chlorofluorocarbon, carbon tetrachloride, इन सभी की वजह से बन रहे हैं। समझ में आ गई आप लोगों को? तो आगे की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे चलते हैं भैया। I hope ये समझ में आ गया होगा अच्छे से। देखो जल्दी से बता दो, अभी आगे वाला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है, जल्दी से देखिए भाई साहब, आगे वाला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है, इसे हटा देता हूं, फिर आगे की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे अपन लोग चलते हैं सर, ठीक है। तो जल्दी से देख के मुझे क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए। देखो आप लोगों से पूछा गया है कि which of the following elements has the lowest melting point, निम्नलिखित में से किसका गलनांक बिंदु सबसे कम है? भैया लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका है? आयोडीन का है या फिर लेड का है या फिर टिन का है या फिर पारे का है, मरकरी का है? भैया लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट आपसे पूछा है, क्या पूछा है? गलनांक बिंदु सबसे कम। जल्दी से बता दीजिए किसका गलनांक बिंदु जो है, गलनांक बिंदु जो है वो क्या है, सबसे कम है भैया, सबसे कम है। तो किसका बताओगे भैया, लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका है, लोवेस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका है, जल्दी से बता दो इनमें से किसका है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि जो मरकरी जो होता है ना वो सर वो लिक्विड में ही रहता है, उसका तो मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही कम रहता है। मरकरी का मेल्टिंग पॉइंट कितना रहता है, तो Hg का होता है सर मरकरी का। अच्छा मरकरी तो बता दिया, लेकिन भैया ये तो बता दो कितना है मरकरी का मेल्टिंग पॉइंट, कितने पे मेल्ट हो जाता है?
क्या बताओगे? मरकरी का मेल्टिंग पॉइंट -38.83 degree centigrade, -38.83 degree centigrade. देखो 3 8 फिर जस्ट पॉइंट के बाद में इनको अपोजिट कर दो तो -38 पे ही मेल्टिंग पॉइंट आ जाता है। इसका बहुत ही कम है भैया। क्या बताओगे? सबसे कम इन चारों में से जो भी आपके पास में ऑप्शन दे रखे हैं इन चारों में से सबसे कम किसका है? Hg का है, मरकरी का है। किसका है भैया? मरकरी का है, पारे का है। समझ में आ गई ना? और आयोडीन, लेड और टिन इन सभी से कम है भाई साहब मरकरी का। कितना? -38.83 डिग्री सेंटीग्रेड इसका होता है। समझ में आई या बात नहीं आई? जल्दी से मुझे बता दीजिए भाई साहब, जल्दी से बता दीजिएगा मुझे, ठीक है। देखो तो ये था भैया आज के आप लोगों के आज के क्वेश्चंस। I hope आपको अच्छा लगा होगा वीडियो, आपको पसंद आया होगा। बहुत सारे कंसेप्ट आपके रिपीट हो गए होंगे तो आपका रिवीजन, नई चीजें सीखी, बहुत अच्छी बात है भाई साहब। सारी की सारी चीजों को अपने नोटबुक में नोट करते रहिए और ऐसे ही पढ़ते रहिए। एक बारी जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बाकी वीडियो को लाइक एंड शेयर तो करते ही रहना है। तब तक ले take care, good bye, have a good day, bye bye.